बड़ी खबर है बाखमुट को लेकर, जहां यूक्रेन का सबसे बड़ा हमला हुआ है। रूसी सैन्य ठिकानों पर यूक्रेन ने किया है पलटवार। यूक्रेनी सेना के कमांडर अलेक्जेंडर सिरिस्की का दावा है, यूक्रेनी हमले के बाद पोस्ट छोड़कर भागे हैं रूसी सैनिक। यूक्रेनी सेना ने कुछ रूसी सैनिकों को भी पकड़ा है।
तो बाखमुट बारूदी शहर में तब्दील हो चुका है। बड़ी लंबी लड़ाई यहां चल रही है। रूसी हमलों का यूक्रेन ने बाखमुट में जवाब भी दिया है। यूक्रेनी सेना का रूसी सैन्य ठिकानों पर विध्वंसक हमला। बाखमुट में कई पोस्ट छोड़कर रूसी सैनिक भाग गए। यूक्रेनी सेना रूस के कुछ सैनिकों को भी पकड़ चुकी है, यह कहना है अलेक्जेंडर सिरिस्की, कमांडर यूक्रेनी सेना। उनका यह दावा है। यूक्रेन की तरफ से ऐसे दावे आते रहे हैं। बाखमुट जरूरी है, बहुत जरूरी है। क्यों है यह भी हम समझते हैं। यूक्रेन वॉर में रणनीतिक लिहाज से बाखमुट बेहद अहम है। रोड ऑफ लाइफ कही जाने वाली सप्लाई लाइन यहां पे है और बाखमुट पर कब्जे के लिए दस महीने से जंग चल रही है। सत्तर हजार की आबादी वाला बाखमुट अब पूरी तरह से खाली हो चुका है। बीच बीच में जब तस्वीरें आती हैं तो यकीन नहीं होता है कि यही वो बाखमुट है। राठौर सर, बाखमुट की लड़ाई इतनी लंबी चलने के पीछे मुख्य वजह क्या लगती है आपको?
देखिए रवि, बाखमुत इम्पॉर्टेंट भी है और इम्पॉर्टेंट नहीं भी है। इस लड़ाई में दोनों ने क्या खोया क्या पाया ये सिर्फ इतिहास बताएगा। यूक्रेन ने रूस को वहां रोक के रखा, रूस भी कहता है कि हमने यूक्रेन को रोक कर रखा, नहीं यही ट्रूप्स काउंटर ऑफेंसिव में काम आते हैं। एकाएक लग रहा था कि रूस अभी बाखमुत को एक हफ्ते में खाली करा लेगा, लेकिन फिर से इनके मोमेंटम में विराम लग गया और इसकी वजह बताई जा रही है कि वैगनर फोर्स और रशियन मिलिट्री ऑफ डिफेंस के बीच में डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, जिसकी वजह से वैगनर फोर्स ने वहां लड़ाई अपनी धीमी कर दी है।
जी, हम्म
तो इसीलिए आपको ये पिछले दो दिन से खबर आ रही है कि यूक्रेन का पड़ला फिर भारी होने लगा है।
अरे लेकिन ये राठौर सर, आपने जो कहा वो बहुत पुख्ता कहा कि ये टर्निंग पॉइंट है बाखमुत का जो इस वक्त सामने आ रहा है।